Hello friends, welcome to Grewal Tutorial. आज हम स्ट्रेटजीज़ का नेक्स्ट पार्ट कर रहे हैं। ये हमारा B Ed first year paper three जो है learning एंड teaching, उसका सेकेंड यूनिट का टॉपिक है हमारा स्ट्रेटजीज़। इसके अंदर जो है हम तीन स्ट्रेटजीज़ पढ़ चुके हैं और ये हमारी फोर्थ है। आइए अब हम स्टार्ट करते हैं डेमोन्स्ट्रेशन स्ट्रेटजी यानी कि प्रदर्शन की रणनीति। ये क्या चीज़ है और किस तरीके से जो है हमारी टीचिंग के अंदर ये हेल्पफुल है, अब हम इन सब चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे। इसकी क्या एडवांटेजेस हैं, क्या डिसएडवांटेजेस है, प्रोसीजर वगैरह, ये सब कुछ अब हम स्टडी करेंगे। सबसे पहले हम मीनिंग की बात करते हैं कि डेमोन्स्ट्रेशन का मतलब क्या है, यानी कि डेमोन्स्ट्रेशन यानी कि डेमो, डेमो देना, किसी को कर कर कुछ चीज़ दिखाना। अब जैसे कि हम कंप्यूटर का एग्जांपल लेते हैं, कंप्यूटर की क्लास में अगर हम जाएं तो टीचर जो है हमें स्टार्टिंग में मान लेते हैं कि हमें कंप्यूटर ही चलाना नहीं आता, तो टीचर क्या करेगा, आपको समझाएगा कि इसका ये यूज़ है, इसका ये यूज़ है। जैसे कि पेंटिंग आपको करना सिखाएंगे वो, या पीपीटी का यूज़ करना सिखाएंगे, एम एस एक्सेल वगैरह का यूज़ करना सिखाएंगे। तो वो आपको एक डेमो देंगे पहले, उसके बाद आपको क्या है अलाउ किया जाएगा कि आप जो है पावर पॉइंट का इस्तेमाल कर सकते हैं, कंप्यूटर का इस्तेमाल किस तरीके से करेंगे, यानी कि आपको ये चीज़ें सिखाई जाएंगी पहले, उसके बाद ही आप उसको यूज़ कर पाएंगे। इसी तरीके से अगर हम अपनी डे टू डे लाइफ में देखें तो अगर हम जैसे कि मार्केट जाते हैं, हमें कोई इलेक्ट्रॉनिक सामान ख़रीदना है और वो हम फर्स्ट टाइम ख़रीद रहे हैं, यानी कि हमें उसका पता ही नहीं है कि किस तरीके से इसकी वर्किंग होगी, किस तरीके से इसको चलाना है, तो वो क्या है हमारे सेल्समैन हमें क्या करेंगे, डेमो देंगे उस चीज़ का कि देखिए इस, इस बटन से ये करना है आपको, इस बटन से ये करना है, इस तरीके से इसकी सर्विस करानी है। हम कोई भी इलेक्ट्रॉनिक सामान का क्या है एग्जांपल ले सकते हैं, जैसे कि हम एसी का एग्जांपल लेते हैं, एयर कंडीशनर का। आपको सेल्स पर्सन बताएगा कि इसको किस तरीके से हमें इस्तेमाल करना है, किस बटन से जो है एसी ऑन होगा, किस बटन से कम ज़्यादा होगा, इसकी सर्विस कितने टाइम के बाद करानी होती है, ये कितनी लाइट लेगा और इसको किस कंडीशन के अंदर हम जो है चला सकते हैं और कितने टाइम में मतलब कि इसकी सर्विस की रिक्वायरमेंट बार-बार होगी। ये सारी चीज़ें हमें समझाई जाती हैं कि आपको अगर एयर कंडीशनर ख़रीदना है तो आपको इन सब बातों का ध्यान रखना होगा। तो वो क्या है, एक डेमो करके दिखा रहे हैं हमें, ऑन ऑफ करके दिखा रहे हैं, उसकी कूलनेस दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, लाइट के बारे में बताने की कोशिश कर रहे हैं कि हमारा जो है प्रोडक्ट कम लाइट लेता है, यानी कि इस तरीके से आपको एक डेमो सा करके दिखाएंगे वो। उसी को हम क्या है डेमोन्स्ट्रेशन कहेंगे, यानी कि प्रदर्शन किया है उन्होंने हमारे सामने। अब आता है डेमोन्स्ट्रेशन का हम टीचिंग के अंदर किस प्रकार से इस्तेमाल करें, यानी कि अब टीचर जो है क्लासरूम के अंदर डेमो कैसे दे किसी भी टॉपिक के बारे में। अब जैसे कि हमें जो है प्लांट्स के ऊपर हम टॉपिक लेते हैं कि कौन से प्लांट्स जो हैं कौन से सीज़न में उगते हैं और उनको किस तरीके से जो है ग्रो किया जाता है, उसका क्या प्रोसेस है। बच्चों को यानी कि छोटे से पोर्शन से बड़े तक लेके जाया जाता है ताकि वो अच्छे से समझ पाएँ उस चीज़ को। अब हमें जैसे कि प्लांट का एग्जाम्पल लिया है, मान लेते हैं कि सबसे पहले जो टीचर है वो सीड दिखा रहा है बच्चों को कि ये बीज है, इसके बाद हम इसको क्या है ग्रो करते हैं, फिर जाके ये क्या है हमें फल बड़ा होगा, फिर दो चार साल बाद ये हमें फल दे। मीन्स कि बच्चों को इस तरीके से समझाना पड़ेगा कि वो उसको क्या है सारी चीज़ें प्रोसेस जो है समझ आ जाए। अब उसको जैसे कि कोई फ्रूट का एग्जांपल लेके हम समझाएंगे कि एक हम फ्रूट का पेड़ लगा रहे हैं तो उसके लिए कितना टाइम लगेगा, कितने सालों बाद वो ग्रो कर पाएगा। इन सब चीज़ों के थ्रू हम जो है एक ब्लैक बोर्ड पे ही हम ड्रॉ कर कर बच्चों को दिखा रहे हैं, तो वो क्या है एक डेमोस्ट्रेशन ही कहलाएगा। A method demonstration is a teaching method used to communicate an idea with the aid of visual such as flip charts, poster, PowerPoint etcetera का हम यूज़ करेंगे और उसके थ्रू जो है हम अपना आइडिया बताना चाहेंगे स्टूडेंट को कि हमारा मेन मोटिव क्या था, उनको किस तरीके से हमें जो है समझाना है। टीचर जो है डेमोन्स्ट्रेशन का यूज़ कर सकते हैं वेराइटीज़ ऑफ रीज़न के लिए, यानी कि हम जब पढ़ा रहे हैं बच्चों को तो हम अलग-अलग तरीके का यूज़ कर सकते हैं। अब जैसे कि मैं आपको पढ़ा रही हूँ तो मैंने जो है पावर पॉइंट का इस्तेमाल किया है ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए कि हम क्या टॉपिक किस तरीके से पढ़ रहे हैं। How you plan and conduct a demonstration will have a significant impact on how your student respond and learn from the experience. आपका डेमोन्स्ट्रेशन जो है तभी सक्सेसफुल माना जाएगा जब जो है स्टूडेंट को जो आप समझाना चाह रहे थे उनको एग्जैक्टली उसी वे में समझ आया है और उनका रिस्पॉन्स जब आपने क्वेश्चन पूछा तो उनका भी अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है। इसका मतलब क्या है कि आपका डेमोन्स्ट्रेशन जो है सक्सेसफुल रहा और कैसे जो है एक्सपीरियंस जो है लर्निंग जो हम करा रहे हैं उससे एक्सपीरियंस बच्चों का बढ़ता जा रहा है। तो यही जो है मेन डेमोन्स्ट्रेशन में हमें देखने को मिलेगा। अब जैसे मैंने डेमोन्स्ट्रेशन का एक एग्जांपल लिया है कि आपको जैसे कि कुकिंग क्लास ले रहे हैं आप, उसके अंदर आप बच्चों को क्या है राइस बनाना सिखा रहे हैं, तो आप क्या करेंगे एक डेमोन्स्ट्रेशन क्या है डेवलप करेंगे, यानी कि आपको फूड किस तरीके से चेंज हो रहा है आप बच्चों को ये दिखाना चाहेंगे कि उसका कलर कैसे चेंज हुआ, क्या चीज़ हमने उसके अंदर मिक्स की, how did the rice change, जो चावल हैं वो किस तरीके से बदले, what was it that made the food change, क्या ऐसी चीज़ हुई जिससे जो है खाना बदल गया हमारा, मतलब कि जो राइस थे कच्चे राइस थे वो पक गए। Which food change the most, कौन सा ऐसा फूड है जो सबसे ज़्यादा बदल जाता है जब हम उसको कुक कर देते हैं। Why do we cook food, हम खाना पकाते ही क्यों हैं, यानी कि जब आप बच्चों को खाना बनाना सिखा रहे हैं, जैसे कि राइस बनाना सिखा रहे हैं, तो आप ये चीज़ें दिखाएंगे कि किस तरीके से खाना बनता है, क्यों हमें खाना पका कर खाना चाहिए, ये सारी चीज़ें हम बच्चों को कर कर दिखा रहे हैं। तो ये क्या प्रोसेस है हमारा, एक डेमोन्स्ट्रेशन का ही प्रोसेस है।
For your students, demonstration has the potential advantages of being better, more visible, clear and with more impact than a class experiment. Means जब एक टीचर काम कर कर दिखा रहा है, डेमो कर कर दिखा रहा है, वो ज़्यादा फ़ायदे में रहेगा या फिर बच्चों को खुद कुछ नहीं आता और उनको कहा जाए कि आप ही एक्सपेरिमेंट कर कर देखो, आप ही इसके अंदर चेंज करके देखो कि चावल बनाते कैसे हैं, तो दोनों में से कौन सा मेथड जो है ज़्यादा अच्छा रहेगा? यानी कि जो टीचर है वो डेमो कर कर दिखाए बच्चों को, बाद में चाहे वो कॉपी करते रहें उस चीज़ को, लेकिन पहले एक बार उनको सिखाया जाए तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि उनके सामने करके दिखाएंगे हम, उनको क्लियरली हर चीज़ के बारे में बताएंगे, वो ज़्यादा इम्पैक्ट डालेगा और बेटरली जो है बच्चा लर्न कर पाएगा। नेक्स्ट आता है कि स्टूडेंट जो है इसके अंदर लेस एक्टिव होते हैं, यानी कि बच्चे जो है ज़्यादा एक्टिवली पार्ट नहीं लेंगे क्योंकि टीचर ही सब कुछ कर कर दिखाएगा। तो कई बार क्या होता है कि स्टूडेंट लर्न ही नहीं कर पाते, कुछ चीज़ें सीख ही नहीं पाते और साथ के साथ कई बार वो बोर भी हो जाता है क्योंकि टीचर ही अपने आप इन्वॉल्व होता है, हर चीज़ वो खुद ही करता है, तो बच्चों बोर फील करने लग जाते हैं, जिसकी वजह से उनका ज़्यादा ध्यान भी नहीं रहता। फिर a demonstration is that method in which a verbal interaction between the teacher and pupil is encouraged. The demonstration method can be used successfully in teaching of art, craft and any other experimental subject. Demonstration method के अंदर आप जो है वर्बली बात करते रहेंगे। अब बच-, आप राइस बनाकर दिखा रहे हैं बच्चों को, तो आप क्या है साथ के साथ बताते रहेंगे कि अब मैंने ये डाला इसके अंदर, अब मैंने ये चीज़ें डाली हैं जिसकी वजह से इसका टेस्ट चेंज होगा, जिसकी वजह से इसका कलर चेंज होगा। तो यानी कि वो एक दूसरे से बात कर रहे हैं। तो इसमें जो है ज़्यादा से ज़्यादा जितनी ज़्यादा जो टीचर है वो बात करके बच्चों को पढ़ाएगा, वो ज़्यादा अच्छे से जो है उसको समझ आएगा। इस मेथड का इस्तेमाल जो है हम जहाँ पर हमें आर्ट का काम करके दिखाना है, क्राफ्ट वगैरह को कोई काम कर रहे हैं, हम स्कल्पचर बना रहे हैं, उस टाइम पे हम दिखाएंगे कि किस तरीके से फेस बनाया जाता है। मतलब कि ऐसे सब्जेक्ट्स के अंदर ज़्यादा यूज़फुल है जहाँ पर हमें एक्सपेरिमेंट कर कर दिखाना पड़े बच्चों को, यानी कि फ्लावर कैसे बनता है, ड्राइंग कैसे बनती है, वो बच्चों को करके ही दिखाएंगे तभी उनको समझ आएगा, तभी वो कर पाएंगे। Now next topic is characteristics, यानी कि विशेषताएं क्या हैं डेमोन्स्ट्रेशन मेथड की। ये एक सिंपली वे है, यानी कि सिंपल वे में हम उनको कर कर दिखा रहे हैं कि आपको ये ये चीज़ें इस तरीके से करनी है, ज़्यादा कोई टीचर को झंझट नहीं करना पड़ता किसी चीज़ में। In this strategy attention is paid to all the student. Teacher का सभी बच्चों की तरफ ध्यान रहना चाहिए, तभी जो है बच्चे सीख पाएंगे। अगर टीचर जो है एक या दो बच्चों को ही सिखाया जा रहा है तो पूरी क्लास कैसे सीखेगी, यानी कि इस मेथड के अंदर टीचर को सबको इक्वली ट्रीट करना पड़ेगा।
Goal and objective of demonstration are very clear. जो गोल होंगे कि हमें क्या, किस तरीके से बच्चे को सिखाना है, वो क्लियर होना चाहिए कि उसके थ्रू वो क्या सिखा पा रहा है और जो हमारा ऑब्जेक्टिव है, जो हमें अचीव करना है, वो क्लियर होना चाहिए, तभी हम डेमो को सक्सेसफुल बना पाएंगे। It is a well planned strategy. ये जो है पहले से ही पूरी फुल्ली प्लान्ड होगी, एकदम से आप राइस बनाना नहीं सिखाएंगे बच्चों को, पहले उनको पूरा आपको भी प्रिपेयर करके रखनी पड़ेंगी सारी चीज़ें कि किस तरीके से मुझे सिखाना है। Time is given for rehearsal before the demonstration. जैसे कि अगर हम जैसे राइस बनाना तो ये तो नॉर्मल सा टीचर को आता होगा, लेकिन अगर कुछ ऐसी चीज़ है जो कि उसको खुद भी क्या है एक दो बार ट्राई करनी पड़ेगी। अब डांस की क्लासेस होती हैं तो डांस जो है टीचर भी पहले प्रैक्टिस करके देखता है कि मुझे ये स्टेप कराना है, इस तरीके से कराना है, तो पहले से ही आपको एक बार प्रिपेयर करके रखना पड़ेगा अपने आप को। डेमो आप बार बार रिहर्सल करेंगे डेमोन्स्ट्रेशन देने से पहले। इंपॉर्टेंट पॉइंट बिफोर डेमोन्स्ट्रेशन, क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिनको हमें ध्यान रखना चाहिए टीचर को। सबसे पहले टीचर डेलिजेंट होना चाहिए एंड स्किल्ड पर्सन होना चाहिए, यानी कि जो टीचर है वो मेहनती होना चाहिए, साथ के साथ उसके अंदर कैपेबिलिटीज़ होनी चाहिए कि वो डेमोन्स्ट्रेशन कर पाए इजीली और उनके अंदर स्किल होने चाहिए जिसके थ्रू वो जल्दी आसानी से बच्चों को समझा पाए। नेक्स्ट वन आता है कि टीचर को पहले ही model को प्रिपेयर कर कर रखना चाहिए, साथ के साथ बच्चों को भी बोलना चाहिए, लर्नर्स को भी, कि जब वो समझा रहे हैं या समझाने के बाद जो है बच्चे भी उस चीज़ को प्रिपेयर करें। नेक्स्ट आता है demonstration should be followed by discussion. Demonstration को जो है पहले डिस्कशन करना चाहिए आपको, उसके बाद ही आप डेमोन्स्ट्रेशन जो है कर कर दिखाएंगे। पहले आप जाते ही क्लास के अंदर सीधा आप बच्चों को समझाने लग जाते हैं बोर्ड पर कुछ ड्रॉ कर कर, तो वो कैसे समझेगा। जब आप थोड़ा बहुत उनको पहले आइडिया दीजिए उसके बाद ही आप समझाना स्टार्ट कीजिए। The teach a teacher must have the ability to use audio visual aid with expertise, यानी कि जो टीचर है उसको पता होना चाहिए कि किस तरीके से मेरे को ऑडियो और वीडियो जो हमारी, जैसे कि वीडियो दिखाने लग जाते हैं आजकल तो स्कूल्स के अंदर, पहले तो नहीं था वीडियो का, लेकिन अब जो है छोटे बच्चों को ही वीडियो दिखाते हैं कि जैसे उनको पोएम लर्न करानी है तो उनको पहले से ही जो है हमारे स्मार्ट बोर्ड के अंदर वीडियो दिखाई जाती है। तो टीचर को पता होना चाहिए कि किस प्रकार से मुझे कौन सी चीज़ का इस्तेमाल करना है बच्चों को सिखाने के लिए। ये हमारे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे जो कि टीचर को ध्यान रखने चाहिए। नेक्स्ट हमारा टॉपिक आता है प्रोसीजर। प्रोसीजर में हमारा फर्स्ट स्टेप है कि प्लानिंग एंड प्रिपरेशन, यानी कि योजना और उसकी तैयारी। पहले हमें ऑब्जेक्टिव सेट करना होगा। अगर हमारे पास हमारा टारगेट ही नहीं होगा तो हम उस डेमोन्स्ट्रेशन को यूजलेस ही मानेंगे, वो हमारे लिए काम नहीं आएगा। यानी कि आपको सबसे पहले गोल देखना होगा कि हमें क्या अचीव कराना है इस डेमो को बच्चों को दिखाकर। अब जैसे कि आप जो है पावर पॉइंट बच्चों को सिखाना चाहते हैं, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन पीपीटी सिखाना चाह रहे हैं कि किस तरीके से बनाई जाती है, तो आपको पता है कि मेरा ऑब्जेक्टिव ये है कि बच्चे उसको सीख पाएँ, तभी क्या है आप उसको सिखाने में सक्षम होंगे।
नेक्स्ट आता है प्रिपरेशन कि अब मुझे किस तरीके से बच्चे को सिखाना चाहिए। अब अगर स्टूडेंट जो है मान लेते हैं हम सेवन्थ क्लास का है, फिफ्थ सिक्स का, मतलब छोटी क्लास का है, तो एकदम से हम उसको सारी चीज़ें जो है प्रेजेंटेशन के अंदर नहीं बता सकते कि ये चीज़ें कहाँ से आई, जो स्लाइड हैं वो कैसे एक्स्ट्रा ऐड होंगी। मतलब छोटे टॉपिक हम उनको बता सकते हैं, लेकिन जो डिटेल है वो हम उनको नहीं बता सकते। एनिमेशन कैसे लगेंगे, छोटी छोटी चीज़ें जो हैं उनको बताई जा सकती हैं। नेक्स्ट आता है इंट्रोडक्शन द लेसन. अब जो है हम बच्चों के सामने जाएंगे और उसका इंट्रोडक्शन देंगे। जैसे कि हम प्रेजेंटेशन बनाना सिखा रहे हैं तो पहले हम प्रेजेंटेशन के यूज़ बताएंगे बच्चों को कि कैसे उसके अंदर पिक्चर हम देख सकते हैं, कैसे एक क्लिक से ही जो है प्रेजेंटेशन हमारी चलती रहेगी, यानी कि क्या-क्या हम स्लाइड का किस प्रकार से यूज़ कर पाएंगे, ये सब चीज़ें हम बच्चों को बताएंगे। Presentation of the subject matter. अब जो हमें सिखाना है बच्चे को एक्चुअल में, अब हम उसको प्रेजेंट करेंगे, यानी कि अब हम प्रेजेंटेशन के अंदर यूज़ बताएंगे कि किस तरीके से हम जो वर्ड्स हैं उनको ऐड करेंगे, किस तरीके से हम उनका कलर चेंज कर सकते हैं, किस तरीके से हम इसके अंदर इमेज इंसर्ट कर सकते हैं, किस तरीके से हम जो है अलग-अलग स्क्वायर या कोई भी हम, जैसे कि मैंने अभी लिए हुए हैं जो हमारा डायग्राम है उसके अंदर जो है मैंने थोड़ा सा चेंजमेंट किया हुआ है। एक तो मैं सिंपली लिख दूंगी इसको, एक मैंने थोड़ा डिज़ाइन बना दिया, यानी कि किस प्रकार से हम इन चीज़ों का यूज़ कर सकते हैं, अब हम उनके बारे में बताएंगे। परफॉर्मेंस ऑफ एक्सपेरिमेंट, अब जो है टीचर उस चीज़ को कर कर दिखाएगा। एक्चुअल में जो है कंप्यूटर में अब वो चीज़ें करी जाएंगी, चेंजमेंट लाया जाएगा स्लाइड के अंदर और फिर बच्चों को दिखाया जाएगा। चौक बोर्ड वर्क, अगर जो है कोई ऐसा एक्सपेरिमेंट डेमोन्स्ट्रेशन हम कर कर दिखा रहे हैं जिसके अंदर हमें बोर्ड की भी आवश्यकता पड़ रही है, जैसे कि प्रेजेंटेशन में तो बोर्ड की नहीं ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि वो तो हम सीधा स्मार्ट बोर्ड पर बच्चों को सिखा देंगे। लेकिन कोई जैसे अलग प्रोसेस हम कर रहे हैं, मान लेते हैं हम, जैसे मैंने एग्जांपल लिया था सीड बता रहे हैं कि किस तरीके से ग्रो करना है, कौन किस प्रकार से हमें जो है मिट्टी को दिखाना है, कैसी मिट्टी होनी चाहिए, यानी कि अलग-अलग चीज़ें जो टीचर है ड्रॉ कर कर दिखाएगा। वाटर साइकिल का जैसे एग्जांपल है कि वाटर साइकिल टीचर ड्रॉ कर कर दिखा रहे हैं, यानी कि अगर चौक बोर्ड का यूज़ है तो हम उसका भी इस्तेमाल करेंगे। नेक्स्ट आता है कोपिंग एंड सुपरवाइज। अब हम बच्चों को बोलेंगे कि आप जो है इसको करें, यानी कि बच्चों को बोलेंगे कि पीपीटी में इमेज इंसर्ट कर कर दिखाओ मुझे, मुझे टेक्स्ट लिख कर दिखाओ इसके अंदर किस प्रकार से आप लिख पाएंगे, मुझे इनकी चेंजमेंट करके दिखाओ, साइज़ बड़ा करके दिखाओ, छोटा करके दिखाओ, अलग-अलग जो है हमारा फ़ॉन्ट चेंज कर कर दिखाएं। अब जो है हम बच्चों को ये बोलेंगे, यानी कि पहले आपने जो उनको कर कर दिखाया, अब आप कहेंगे कि वो रिपीट कर कर दिखाएं।
और अब हम उनको सुपरवाइज़ कर पाएंगे, यानी कि देख पाएंगे कि क्या बच्चा एक्चुअल में उस चीज़ को सीख पाया या नहीं, जो मैंने डेमो कर कर दिखाया कि आप उस चीज़ को सीख पाए या नहीं। अब जैसे कि प्रेजेंटेशन का है तो बच्चा अगर इंसर्ट कर पा रहा है इमेज को पीपीटी के अंदर, यानी कि वो बच्चा सीख गया है उस चीज़ को। तो यही जो है मेन हमारा प्रोसेस रहेगा डेमोन्स्ट्रेशन का। कोई भी अगर हमारा टॉपिक होगा, जैसे कि प्रेजेंटेशन तो कंप्यूटर के थ्रू हम करा रहे हैं उनसे, यानी कि कोई अलग भी अगर टॉपिक होगा तो उसमें भी डेमोन्स्ट्रेशन जो है यूज़फुल रहेगा। Now our next topic is advantages of demonstration. Demonstration के क्या-क्या फ़ायदे हैं अब हमें ये देखना है। इसके अंदर हमारी सेंसेस का इस्तेमाल होता है, यानी कि एक टाइम पर जो है हमारी दो से तीन सेंसेस काम कर रही होती हैं। जैसे कि अब जो टीचर है डेमो कर कर आपको क्लास में दिखाएगा तो आप उसको सुन भी रहे हैं, आप उसको देख भी रहे हैं कि किस तरीके से जो है वो इस्तेमाल कर रहे हैं चीज़ों को, किस तरीके से वो ड्रॉ कर रहे हैं, तो आप अपनी नोटबुक में ड्रॉ भी कर कर देखेंगे। तो ये क्या है, हमारी सेंसेस का यूज़ करवा रहे हैं, जिसकी वजह से जो हम लर्न कर रहे हैं वो परमानेंट हो जा रहा है। यानी कि अब टीचर ने बोर्ड पर आपको कुछ ड्रॉ करके दिखाया, फिर आपको समझाया, फिर आपको बोला कि आप नोट डाउन करें नोटबुक के अंदर, आपने किया वो, फिर आपने घर जाके उसको रिवाइज़ किया है दोबारा से। अब क्या आप उस चीज़ को भूल पाएंगे? नहीं भूल पाएंगे। यानी कि ये हमें बहुत हेल्प कर रहा है कि हमारी परमानेंट मेमोरी में चीज़ों को पहुंचा रहा है। Though teacher behaviour is autocratic, he invite the cooperation of pupil in teaching learning process. Teacher का जो रोल रहेगा वो ऑटोक्रेटिक रहेगा, यानी कि टीचर के अकॉर्डिंग ही काम चलेगा क्लास के अंदर, लेकिन लर्नर को भी कोऑपरेट करके चलना होगा उसके साथ, और उसी के थ्रू जो है एक टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को फॉलो किया जाएगा। It develops interest in the learners and motivate them for their active participation. अब जो टीचर है प्रेजेंटेशन सिखा रहे थे, अब वो बच्चों को मोटिवेट भी करेंगे कि आप भी इस चीज़ को ईजीली कर सकते हैं, यानी कि जो अब हम स्टूडेंट को एक्टिवली पार्टिसिपेट करा रहे हैं कि आप भी इस चीज़ को यूज़ कर कर देखें, प्रेजेंटेशन बना कर देखें। बेस्ड ऑन एक्टिविटीज़, ये हमारा डेमोन्स्ट्रेशन मेथड है। इसके अंदर कुछ ना कुछ एक्टिविटी कर कर दिखाई जाएगी, यानी कि काम किया जाएगा इसके अंदर कुछ ना कुछ। एनी सिम्प्लेक्स और complex thing become easy to understand, ये थिंग है यहाँ पर, यानी कि कोई भी हमारा मुश्किल टॉपिक हो या इजी टॉपिक हो, हम उसको आसानी से समझ पाएंगे। यूज़फुल फॉर एवरीवन, हर किसी लेवल पर जो है हम डेमोन्स्ट्रेशन का इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे वो प्राइमरी हो, सेकेंडरी हो, या फिर हमारे कॉलेजेस वगैरह हो, यानी कि हायर एजुकेशन, किसी में भी हम जो है इस्तेमाल कर सकते हैं। ये टाइम सेविंग मेथड है comparison to experimental method. Experiment के अंदर आप बच्चों को क्या बोलेंगे कि आप एक्सपेरिमेंट कर कर दिखाओ। अब आप क्लास के अंदर पचास बच्चे हैं, क्या पचास बच्चे उसे एक्सपेरिमेंट कराएंगे तो वो कितना टाइम कंज्यूमिंग होगा, और आप हर बच्चे को नोटिस करेंगे कि या ये सही कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है। तो इससे अच्छा है कि पहले आप उसको कर कर दिखा दें, उसके बाद बच्चों को बोले कि आप कॉपी करें, तो कौन सा मेथड ईजी होगा, यानी कि डेमोन्स्ट्रेशन ईजी है, ये टाइम सेविंग है।
Next topic is limitations, यानी कि बाधाएँ कहाँ कहाँ पर हम इसको यूज़ नहीं कर सकते। अब ये है कि ये बस जो है स्किल सब्जेक्ट्स होते हैं उनके अंदर ही यूज़फुल है, यानी कि जहाँ पर स्किल्स की रिक्वायरमेंट नहीं है वहाँ पर इसको हम इस्तेमाल नहीं कर सकते। नेक्स्ट आता है कि लर्नर्स को इनवाइट तो किया जाता है कि वो आएँ और इसको देखें, लेकिन एक्चुअल में क्या होता है उनको फ्रीली बोलने की आज़ादी नहीं होती कि इस टॉपिक के बारे में वो बोल पाएँ, तो इसलिए ये जो मेथड है बस इतना ही सीमित है कि बच्चों को दिखाया जाएगा। नेक्स्ट आता है due to poor economic condition of the government school there is scarcity of audio visual aids and equipment and the teacher are not so creative to produce handmade models for demonstration. Government schools के अंदर जो है कंडीशन अच्छी नहीं होती, वहाँ पर कोई मॉडल वगैरह जो है बने नहीं होते, वहाँ पर कंप्यूटर का भी प्रॉपर जो है सोर्सेज नहीं होते, तो इसका मतलब है वहाँ उस पोजीशन के अंदर जो है रिसोर्सेज की कमी होती है, स्कार्सिटी ऑफ रिसोर्सेज है, तो वहाँ पर जो है डेमोन्स्ट्रेशन मेथड अप्लाई हम नहीं कर सकते। नेक्स्ट आता है not based on learning by doing. ये लर्निंग बाय डूइंग के ऊपर आधारित नहीं है, यानी कि करो और सीखो उसके ऊपर आधारित नहीं है, ये बस कर कर दिखाया जाता है। No scope for individual differences, इसके इस मेथड के अंदर ये नहीं देखा जाएगा कि कौन सा बच्चा इंटेलिजेंट है और कौन सा बिलो एवरेज है, यानी कि सबको ही इक्वल माना जाता है। क्या पता एक बच्चा जल्दी सीख जाए और दूसरे को समझ ही ना आए, तो वो चीज़ों का जो है यहाँ पर इस मेथड के अंदर इग्नोर मारी गई हैं ये चीज़ें। There is a general lack of sincerity and diligence among teachers who wish to complete the syllabus and syllabus at the earliest without putting sincere efforts. कई टीचर आपने देखे होंगे कि वो उन्हें बस सिलेबस कंप्लीट करा, मीन्स वो जो है सब्जेक्ट मैटर के ऊपर ध्यान ही नहीं देंगे कि किस तरीके से हमें बच्चे को सिखाना चाहिए, उसको कोई मतलब नहीं है। अब जैसे कि राइस कैसे बनाते हैं, अगर हमारा टॉपिक है ये, उसको सिखाएंगे ही नहीं, वो डायरेक्टली उनका क्या है अपना एफर्ट जो है बचाने हैं कि मुझे ज़्यादा मेहनत नहीं करनी, तो ये जो है उस केस के अंदर अप्लाई नहीं हो सकता डेमोन्स्ट्रेशन मेथड, क्योंकि टीचर अपने सिलेबस को ही कंप्लीट कराने के पीछे भागता है। ये डेमोन्स्ट्रेशन मेथड जो है हमारा कंप्लीट होता है। होप सो आपको जो है अच्छे से समझ आया होगा। ये हमारी फोर स्ट्रेटजीज हो गई हैं। अगर एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आता है कि स्ट्रेटजीज ऑफ टीचिंग बताइए, तो आप जो है ये चार या फिर एक और मैं आपको कराऊंगी टीम टीचिंग, इन पांच को ही आप जो है शॉर्ट नोट्स में लिख सकते हैं और एक्सप्लेन कर सकते हैं। लेकिन अगर इंडिविजुअली क्वेश्चन आता है तो आपको ये पूरा का पूरा ही एक मेथड को अच्छे से एक्सप्लेन करना होगा। Thanks for watching.